हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम बनाएँगे वेज सीख कबाब। तो वेज सीख कबाब हलवाई प्रोग्रामों में, फंक्शनों में कैसे बनाते हैं, हम आज आपको बना के दिखाते हैं। आप भी अपने घर में छोटी क्वांटिटी में बना सकते हो। तो उसके लिए जो सब्जी, पहले सब्जियाँ लिए हैं, बीन्स है, गाजर है और शिमला मिर्च है, प्याज है, ये सब बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। उसके बाद में ये गैस ऑन करके ये पतीले में थोड़ा सा पानी ऐड किया है। इसमें हम 100 ग्राम दाल भिगो दिए थे पहले, अब इसमें हम ऐड कर देंगे, इसको उबाल लेंगे अच्छी तरह। तो ये पतीले में हमने ऐड कर दिया है। उसके बाद में इसमें हम लगाएंगे थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर लगा दिया है। अब इसको हम उबलने देंगे, अच्छी तरह ये पक जाए। ज़्यादा गलाने की ज़रूरत नहीं होती है, तो खड़मे होने चाहिए, खड़मे से ये पक जाए। उसके बाद में ये हमने एक फूल गोभी लिया है जो पाँच वेट में 500 ग्राम ही है। अब इसको हम छोटा-छोटा फूल तोड़ के और इसको हम क्रेट कर देंगे, मतलब हम कद्दूकस कर देंगे। ये बारीक बारीक हमने कद्दूकस कर दिया है। उसके बाद में ये हमारा दाल अच्छी तरह पक गया है। ये देखिए खड़ में है, लेकिन हमें मैश करने से बिल्कुल ये मैश हो जाते हैं। ये देखिए ये मैश हो जाते हैं, ये पक चुका है। इसको हम छाननी में निचोड़ लेंगे। उसके बाद में ये कद्दूकस हमारा हो गया है। गोभी एक पीस हमने कद्दूकस कर दिया है, 500 ग्राम का पीस था। दो पीस प्याज हमने चॉप कर लिया है और ये बीन्स हमने चॉप कर लिया है, गाजर दो पीस हमने चॉप कर लिया है। उसके बाद में ये अदरक बारीक बारीक चॉप कर लिया है, ये 50-50 ग्राम है। चुकंदर और शिमला मिर्च भी हमने 100 ग्राम चॉप किया है। उसके बाद हरी धनिया और ये सब हमने कद्दूकस करके गोभी तैयार कर लिया। अब गोभी में हम सारा सब्जियां ऐड कर देंगे। प्याज पहले ऐड करेंगे, उसके बाद में ये हमारा बीन्स आ गया, गाजर हमारा इसमें आ गया। उसके बाद में ये हमारा शिमला मिर्च बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और उसके बाद में साथ में चुकंदर भी इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद में हरी धनिया, सारा सब्जियां हमने इसमें ऐड कर दिया। अब इसमें हम नमक लगा देंगे, सब्जियों में अच्छी तरह इसी में नमक लगा देंगे और हाथों से मैश कर देंगे। अच्छी तरह इसको हाथों से मैश करना जिस, जिस, जिसकी पानी अच्छी तरह निकल जाए, मतलब ये हमारा जो सब्जियां हैं इसकी पानी अच्छी तरह हमको निचोड़ना है। बाद 50 ग्राम हमने पनीर ये कद्दूकस कर लिया है और ये हमारा उबला हुआ जो 100 ग्राम दाल है चने की, और ये हमारी हरी मिर्च कटी हुई है और दो ब्रेड के स्लाइस हमने लिए हैं। उसके बाद में हमने तीन पीस आलू उबाल के छील के कद्दूकस कर लिया है। उसके बाद में ये हमारी सब्जियाँ जो है बिल्कुल हम मैश कर देंगे। मैश करने के बाद इसका पानी हम निचोड़ देंगे। तो ये हमने छाननी पतीले के नीचे रख लिया है। उसके बाद में ऊपर से मलमल का कपड़ा छाननी में रख कर और इसको हम पानी अच्छी तरह निचोड़ देंगे। नमक से इसका पानी छोड़ देता है मैश करने से, इसका पानी अब हम इस कपड़े में अच्छी तरह निचोड़ देंगे। ये मलमल का कपड़ा होता है जो बिल्कुल अच्छी तरह पानी निकल जाता है। ये देखिए अच्छी तरह हम निचोड़ देंगे, इसमें पानी ना रह जाए। उसके बाद में ये हमने सब्जियाँ थाल में ऐड किया है, बिल्कुल हमने पानी निचोड़ लिया है। इसको खलार देंगे। उसके बाद में ये जो हमने ब्रेड के स्लाइस दो पीस लिए हैं, इसको पानी में भिगो के अच्छी तरह इसमें हाँ ऐड कर देंगे और अच्छी तरह भिगो के निचोड़ के हमने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद में ये हम हरी मिर्च जो हमने चार पीस हरी मिर्च बारीक कटा था वो इसमें हमने ऐड कर दिया है। और ये आलू जो हमने कद्दूकस करके रखा था, ये हमारा तीन पीस आलू वज़न में डेढ़ सौ ग्राम है। उसके बाद में ये पचास ग्राम हमारा पनीर है जो कद्दूकस करके इसमें ऐड किया है। और ये हमारा सौ ग्राम दाल है जो चने का है। अब इसे हम मैश कर गए, थोड़ा सा मैश करके ऐड करेंगे। तो ये हमने मैश करके ऐड कर दिया। ये चने की दाल से बिल्कुल बेस्ट स्वाद बन जाता है। उसके बाद में हमने आधा चम्मच नमक ऐड किया है, एक चम्मच हमने भुना हुआ मिर्चा लाल ऐड किया है, भुना हुआ हम आधा चम्मच जीरा ऐड किया है। उसके बाद में ये हम चाट मसाला ऐड करेंगे। ये थोड़ा निकला, दोबारा हम फिर ले लेंगे। तो ये हमने एक चम्मच तक हमने चाट मसाला ऐड किया है। उसके बाद में ये थोड़ा सा हम काला नमक ऐड कर देंगे इसमें। उसके बाद में ऐड करते हैं हम आमचूर पाउडर। ये आमचूर पाउडर है, तो ये हाफ चम्मच इसमें आमचूर पाउडर लगाए जिससे खटास बन जाती है हमारे रस में। और उसके बाद में ये थोड़ा सा हमने धनिया पाउडर आधा चम्मच ऐड किया है। अब इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर देंगे। सारा मटेरियल हम बिल्कुल अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। मिक्स करके तैयार किया है। उसके बाद में ये एक चम्मच, बड़ा चम्मच हमने बेसन ऐड किया है। वजन में 25 ग्राम बेसन है। उसके बाद हम कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे इसमें। तो ये हम चम्मच से पाँच चम्मच लगाएंगे इसमें। वजन में हमारा पचहत्तर ग्राम बन जाता है। एक चम्मच में हमारा पंद्रह ग्राम जो है कॉर्नफ्लोर आता है। तो इसमें हमने कॉर्नफ्लोर ऐड कर दिया है पाँच चम्मच। उसके बाद में इसको मिक्स कर देंगे अच्छी तरह मैश करके और हम बिल्कुल तैयार करेंगे। उसके बाद में इसमें हमने ऐड करना नींबू। तो ये हमने एक पीस नींबू जो चीर लिया है और इसमें निचोड़ देंगे अच्छी तरह। इसमें जो इसका रस है बिल्कुल निचोड़ देंगे इसमें।
तो ये हमने नींबू निचोड़ दिया है। उसके बाद में इसको मैश करके हम तैयार कर लेंगे। बिल्कुल ये आटे की तरह गूंद के हम तैयार कर लेंगे। तो ये मैश कर लिया। उसके बाद में हमने थोड़ा सा हल्दी पाउडर इसमें ऐड कर दिया, या आप पीला कलर भी ऐड कर सकते हो। तो इसमें हमने हल्दी पाउडर ऐड किया है। इसको मैश करके हम ये अच्छी तरह जो है मिक्सचर तैयार कर लिया है। उसके बाद में यहाँ हम ग्लास में पानी रखेंगे। ये हाथ में पानी लगाकर इसको जो है तो ये छोटे पीसेस जो है सीख में लगाते हैं, अपने लकड़ वाली सीख में हाथ में पानी लगाकर तब हम इसको करते हैं। पहले हम छोटे छोटे पीसेज में इसको तोड़ लेंगे। जिस शेप में बनाया, बनाना है आपको, उस शेप में आप तोड़ लीजिए। हमने 20-20 ग्राम की पेड़िया हिसाब से हमने पाँच पेड़िया तोड़ ली है। अब इसको हम आपको सीख में लगा दें। ये लकड़ है हमारी जो कुल्फ़ी वाली डक्के आते हैं, वो उससे भी पतली है ये। उसके ऊपर इस तरह हम चिपका देते हैं बिल्कुल हाथ में पानी लगाकर, और ये इसके ऊपर ही हम बिल्कुल चिपका देते हैं। अब इसके बीच में जो हमें लकड़ होती है, इसको निकाल भी सकते हैं। ये दोनों तरफ हमारा सुराख बन जाता है। तो ये पहले हमने लकड़ लगा लगा के बनाएंगे, दोबारा हम निकाल के भी दिखाते हैं आपको। तो पहले हम दो तीन पीसेज इस तरह तैयार कर लेंगे, जो हमारी ये लकड़ जो है अच्छी तरह पिन जैसी, टूथपिक जैसी इसमें लगी रहेगी। तो ये हमने आपको दो पीसेज पहले बना के दिखा दिया, जिसमें पिन जैसा ये हमारा बीच में लगा रहेगा। सीख कबाब इस तरह बनते हैं, हलवाई इस तरह बनाते हैं। और तीसरा हम आपको बना के दिखा रहे हैं। तीसरा देखिए ये ये जो है इसमें हमने टूथपिक तरह किसी के बीच में ऐड कर दिया, ऊपर से चिपका दिया, हाथ से पानी लगा। अब इसको निकाल देते हैं। ये देखिए इसकी जो सुराख है ये दोनों तरफ से दिखाई देती है, बिल्कुल ये आर पार दिखाई देती है। तो ये बीच में भी तेल जब फ्राई करते हैं तो बीच में भी बढ़िया से पक जाती है। जब सुराख बने होते हैं तो अच्छी तरह ये पक जाती है, क्योंकि सुराखों में तेल अब गर्म तेल चला जाता है, इसलिए ये और अच्छी तरह जो ये सीख कबाब हमारी पक जाती है। तो इस तरह हम सारा सीख कबाब बना के तैयार कर लिए हैं। ये देखिए हमने सारा तैयार कर दिया। ये एंड वाला हम आपको दिखा रहे हैं, इस तरह हम एंड वाला बना दिए हैं। बिल-, बिल्कुल हमने सारा तो हम बिल्कुल हाथ जो है पिन जो होता है क्या नाम है टूथपिक जैसा सारा तैयार कर दिया है। टूथपिक बीच में से निकाल के दिया है, कुछ हमने बीच में रहने दिया है। तो इस तरह हमने बना लिया है सीख कबाब हमारे जो है बिल्कुल बना के तैयार किया है। अब इसको हम फ्राई करेंगे। गैस ऑन करके कढ़ाई रखा है, इसमें हमने रिफाइंड ऑयल ऐड किया है।
उसके बाद में ये देखिए, ये दोनों तरफ से सुराख दिखाई देती है। ये देखिए, बिल्कुल दोनों तरफ से सुराख दिखाई देती है। इस तरह जो है, इसमें जब हम फ्राई करते हैं तो तेल गरम इसमें अंदर अब्जॉर्ब हो जाता है और अच्छी तरह ये फ्राई हो जाता है। तो ये तेल गरम हो चुका है, हम एक एक पीस ऐड करेंगे। इस तरह हम बहुत कम टेम्परेचर में नहीं ऐड करना है, बिल्कुल जैसे हम समोसे तलते हैं उसी तरह टेम्परेचर में इसको ऐड कर देना है। ज़्यादा कम कम टेम्परेचर में ये बिल्कुल ये फट भी सकता है, तो इसलिए हम थोड़ा सा ऊंचा टेम्परेचर रखेंगे और इसको हम फ्राई कर लेंगे। ये धीरे धीरे जो है जब जब तक ये फूलता है फिर ऊपर आ जाता है। इसमें जो ब्रेड के पीसेज हमने ऐड किए हैं, ये जब ब्रेड अंदर से फूलते हैं तो ये बिल्कुल ऊपर आ जाते हैं, स्पंज की तरह बिल्कुल फूल जाते हैं और खाने में बहुत टेस्टी और कुरकुरे बन जाते हैं। हमने इसमें सारे मसाले ऐड किए हैं, सारा मटेरियल हमने इसमें ऐड करके जो है बनाया है इसे। तो इस तरह प्रोग्रामों में हम बनाते हैं सीख कबाब हलवाई। हम भी हलवाई, हम भी जाते हैं, हम भी बनाते हैं। तो इस तरह हम आप, आपको अपने घर में वीडियो बना के दिखाएंगे। तो ये देखिए बिल्कुल फ्राई हो चुका है सीख कबाब। अब इसको हम निकाल देते हैं प्लेट में। इस तरह हम प्लेट में निकाल देंगे। उसके बाद हम दूसरा बैच तेल में ऐड करेंगे। इसमें बहुत ज़्यादा टेम्परेचर नहीं होना चाहिए, उतना होना चाहिए जिससे ये बिल्कुल धीरे धीरे ब्राउन हो जाए। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर ना हो कि तुरंत डाला जुलता तुरंत लाल हो जाए, तुरंत लाल नहीं होना चाहिए, क्योंकि टेम्परेचर उतना हिसाब का होना चाहिए कि धीरे धीरे ऊपर आ जाए। ये ऊपर धीरे धीरे जब फूल कर जब ऊपर आ जाता है तो बिल्कुल क्रिस्पी बन जाता है। इसमें ब्रेड जो हमने ऐड किया है इससे ये बहुत कुरकुरा बन जाता है और बिल्कुल क्रिस्पी बन जाता है और टेस्टी भी बहुत। इसमें मटेरियल सारा पड़ा हुआ है इसलिए ये बहुत टेस्टी बन जाता है। तो ये हमने दो बैचेस तैयार कर लिए हैं, एक हमने प्लेट में निकाला, दूसरा हमने ये थाल में निकाल लिए हैं और तीसरा हम फ्राई कर लेंगे। वीडियो लंबा हो जाएगा, अब नहीं दिखाएंगे आपको, तो हम तीसरा भी फ्राई कर लेंगे। उसके बाद में ये सारा हमने तैयार कर लिया है। उसके बाद हम छोटी प्लेट में इसको जोड़ देंगे। ये देखिए एक एक पीस हम बिल्कुल इसमें हम प्लेट में जोड़ देते हैं। हरी चटनी साथ में रखा है और उसके बाद में हम सारा इसमें जोड़ देंगे जो हमारे सीख कबाब बने हुए हैं। इस तरह हम ये डक्के वाले बिल्कुल हम इसमें जोड़ देंगे। उसके बाद में ये देखिए, ये हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए बीच में बिल्कुल सुराख दिखाई दे रहा है। ये ये दोनों तरफ से सुराख दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ये तैयार है। आप भी अपने घर में बना सकते हो। उसके बाद में ये हमने सलाद, इसके ऊपर इसके सलाद से भी खाया जाता है, हरी चटनी, लाल चटनी से भी खाया जाता है। तो आप इस तरह जो है ऊपर से चाट मसाला डालकर और इसे एंजॉय कर सकते हैं। उसमें मटेरियल सारा पड़ा हुआ, चाट मसाले की भी लोड नहीं होती है। अब ये बिल्कुल तैयार है। उसके बाद में इस पर हमने थोड़ा सा धनिया से गार्निश कर दिया है। अब ये हमारा बिल्कुल तैयार है। आप हमारे चैनल पे जाइए तो रसगुल्ले, गुलाब जामुन, लड्डू, बर्फ़ी, पिन्नी सब हमारे चैनल पे मौजूद है, वहाँ से आप देख सकते हैं।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हलवाई वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.